कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अभी तक देखो दोस्तों, आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन को यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50 परसेंट अलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वो आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा। सो स्पीक का चार्ट मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, नाइन्टी टू रुपीज़ के आसपास से स्टॉक के अंदर कंटिन्यूस गिरावट हो रही है और ये अभी गिरावट मेरे हिसाब से थमने जा रही है क्योंकि चार्ट के स्ट्रक्चर ऐसा बोल रहे हैं। बट यहाँ पर आने वाले दिनों में सिक्सटी फाइव रुपीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट लेवल प्ले होने वाला है, क्योंकि थोड़ा बाउंस भी आएगा ना दोस्तों तो हायर लेवल्स पे थोड़ा सेलिंग भी हमें दिखाई दे रहा है। और आने वाले दिनों में मैंने आपको बताया कि सिक्सटी फाइव रुपीज़ का लेवल मेक और ब्रेक वाला लेवल है। अगर स्टॉक सिक्सटी फाइव रुपीज़ के नीचे टिक गया, सिक्सटी फाइव रुपीज़ के नीचे टिक गया तो फिर स्टॉक के अंदर बहुत बड़ी गिरावट भी हमें देखने को मिल सकती है। सो, मेरे हिसाब से स्पीक के अंदर कैलकुलेटेड रिस्क अगर हमें लेना हो तो स्टॉक का प्राइस है अभी seventy point fifty five rupees. So current market price पर ही मैं यहाँ पर ऐसा सजेशंस देता हूँ कि करंट मार्केट प्राइस पर ही किसी को 50 परसेंट क्वान्टिटी बाय करनी है तो आप कर सकते हो। करंट मार्केट प्राइस है अपना सेवेंटी रुपीज़ एंड फिफ्टी फाइव पैसा और यहाँ से अगर डाउनफॉल हमें देखने को मिलता है सो सिक्सटी एट रुपीज़ के आसपास अनदर फिफ्टी परसेंट क्वान्टिटी बाय करनी चाहिए अगर डाउनफॉल में स्टॉक्स आता है और दिखाता है तो। Fifty percent allocation current market price पे इसीलिए बताया है क्योंकि ये स्टॉक हमारे रडार से छूट ना जाए। मुझे ऐसा स्ट्रांगली लग रहा है कि यहाँ से ये स्टॉक्स आगे बढ़ने के लिए रेडी है, ठीक है। और लोअर लेवल पे भी 50% अलोकेशन बताया है कि अगर स्टॉक में डाउनफॉल आता है तो हमारा एवरेज थोड़ा नीचे आ जाएगा। और फिर यहाँ पर मैं आपको ऐसा सजेशंस दे रहा हूँ कि सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का आपको क्लोजिंग बेसिस के ऊपर एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा। सो स्पीक के अंदर जिस तरह से मैंने बताया है उसी तरह से 50-50% का अलोकेशन के साथ किसी को भी काम करना है तो आप काम कर सकते हो। सबसे पहला टारगेट स्पीक के अंदर 77, 78 रुपीज़ के आसपास का होगा और उसके बाद दूसरा टारगेट 84, 85 रुपीज़ के आसपास का मुझे देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक के अंदर जिस तरह से मैंने बताया है उस तरह से काम करना है किसी को भी, तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।